दोस्तों नमस्कार। नए budget प्रावधानों से कितनी आय पर शून्य टैक्स लगेगा, पर्टिकुलरली न्यू रिजीम में, for the income earned by an assessee in the financial year 24-25, ये एक सिग्निफिकेंट क्वेश्चन अभी रिसेंटली उभर करके आया। और ये क्वेश्चन इस हद तक दोस्तों इंपॉर्टेंट हो गया कि इस विषय पर कल मुझे सेम सब्जेक्ट से एक वीडियो बनाने के बावजूद डिलीट करनी पड़ी और वापस से उसी विषय पर एक नई वीडियो लेकर के आया हूँ, ओनली फॉर द रीजन कि यहाँ पर कुछ ट्रिकी सा बात होता दिख रहा है जिसका करेक्शन होना चाहिए, और वो करेक्शन के लिए ही मैं इस पर्टिकुलर वीडियो को एक तरीके से लेकर के आया हूँ कि अगर मेरी बात इस वीडियो के थ्रू भारत सरकार तक पहुंचेगी तो हो सकता है उसका फायदा जनसाधारण तक और अधिकाधिक रूप से मिले। दोस्तों पहले आपका ध्यान आकृष्ट करूँगा, लास्ट वित्त वर्ष, वित्त वर्ष 23-24 के लिए इनकम की कितनी राशि तक टैक्स लायबिलिटी निल होती थी under new tax regime. I repeat, under new tax regime. तो एक चार्ट से समझिएगा, इस विषय पर एक डिटेल वीडियो लास्ट ईयर मैंने अपलोड भी करी थी कि 7 लाख तक की इनकम पर टैक्स लायबिलिटी निल कैसे होगी, जरा समझिए। एक चार्ट वहीं से लेकर के आया हूँ कि अगर सैलरीड पेड पर्सन है आप, वित्त वर्ष 23-24 में 7.5 लाख की इनकम थी, 50,000 स्टैंडर्ड डिडक्शन न्यू रिजीम में, न्यू रिजीम की टोटल इनकम 7 लाख। क्योंकि बिजनेसमैन को या अदर इनकम अर्न करने वाले पर्सन को स्टैंडर्ड डिडक्शन नहीं था तो टोटल इनकम पुनः 7 लाख, 0 से 3 लाख तक टैक्स निल, 3 से 6 लाख तक टैक्स लायबिलिटी 5%, 6 लाख से 9 लाख तक 10%। तो अकॉर्डिंगली assessee की टैक्स लायबिलिटी आई 25,000, 87A में rebate मिली 25,000, फाइनल टैक्स लायबिलिटी निल। तो ये सिनारियो था वित्त वर्ष 23-24 असेसमेंट ईयर 24-25 के लिए। अब आपको समझना है वित्त वर्ष 24-25 के लिए ये सिनारियो कैसे डेवलप होगा। तो अब देखिए दोस्तों, न्यू रिजीम में रहते हुए असेसमेंट ईयर 25-26 वित्त वर्ष 24-25 के लिए मैंने एक चार्ट बनाया। मैंने लिखा सैलरीड पर्सन को से 7,75,000 रुपए मिले एज सैलरी या टोटल इनकम मान लीजिए, 75,000 रुपए का स्टैंडर्ड डिडक्शन, 7 लाख की टोटल इनकम। अब डायलेमा किधर आ रहा है, टैक्स लायबिलिटी 0 से 3 लाख तक निल, 3 से लेकर के 7 लाख तक अब जो टैक्स लायबिलिटी है वो एक स्लैब कर दिया है, दैट इज 5%, और 7 लाख से 10 लाख तक अगला स्लैब कर दिया 10%। तो फिर टैक्स लायबिलिटी assessee की बनी सर 20,000, जबकि rebate कितनी मिलती है 87A में 25,000 की। फाइनल टैक्स लायबिलिटी assessee की इस वजह से जाकर के बैठी निल। अगर यही बिजनेसमैन का केस है तो मैंने कोई टोटल इनकम के फिगर में चेंज नहीं किया, वो सेम है, और assessee को 20,000 रुपए की टैक्स लायबिलिटी 7 लाख पे बनी, rebate मिलती है 25 की, यानी एक तरीके से 5,000 की rebate खराब हो गई। आप बोले अनूप जी कैसे खराब हो गई, जरा इस बात को समझाइए। मैं इसके लिए एक और चार्ट आपके समक्ष रखना चाहता हूँ, जरा नेक्स्ट स्लाइड में उस पर भी नजर डालिएगा।
अब यहाँ देखिए दोस्तों, new regime what should be applicable for assessment year 25-26, that is a suggestion. ये मेरा सुझाव है कि चेंज ऐसे आना चाहिए था, पर ऐसे नहीं आया है, तो आप इसे कंफ्यूज मत होइएगा कि जो बात मैं करने वाला हूं, जो चार्ट दिखा रहा हूं वो लागू है, वो लागू नहीं है, लेकिन फिर भी रख रहा हूं कि आइडियली क्या होना चाहिए था। होना यह चाहिए था दोस्तों कि सैलरीड पर्सन की इनकम अगर सवा आठ होती न्यू रिजीम में, पिचहत्तर हजार रुपए का स्टैंडर्ड डिडक्शन उसे मिलता, साढ़े सात लाख की टोटल इनकम आती, पच्चीस हजार रुपए की टैक्स लायबिलिटी आती, क्योंकि जीरो से तीन लाख तक नील, तीन से चार सात लाख तक पांच परसेंट के हिसाब से बीस हजार और अगले पचास हजार पे पांच हजार, टैक्स लायबिलिटी पच्चीस होती, assessee के पूरी पच्चीस हजार की rebate एट्टी सेवन ए की एग्जॉस्ट होती, फाइनल टैक्स लायबिलिटी नील होती। अब आप जरा फर्क देखिए, पिछली कैलकुलेशन में मैंने बोला कि है तो क्या सात पिचहत्तर और होना कितना चाहिए था आठ पच्चीस, ये गफलत हो गई है। ऐसा क्यों, ये गफलत क्यों हो गई है? क्योंकि सेक्शन 87A में कोई अमेंडमेंट इस budget से प्रस्तावित ही नहीं है। फाइनेंस नंबर 2 बिल 2024 ने कोई अमेंडमेंट सेक्शन 87A में प्रस्तावित नहीं किया। अभी 87A पे भी चर्चा करूंगा। तो यानी अगर मैं सैलरीड पेड के लिए बात कर रहा हूं तो बिजनेसमैन के लिए कहता कि अगर बिजनेसमैन की साढ़े सात लाख की इनकम होती तो टैक्स बनती पच्चीस हजार, उस टैक्स का पच्चीस हजार का rebate 87A में मिलता, फाइनल टैक्स लायबिलिटी नील होती। परंतु अमेंडमेंट नहीं होने की वजह से बिजनेसमैन के लिए भी साढ़े सात लाख की जगह सात लाख की लिमिट लागू रह गई। अब जरा आगे लिए चलता हूं। देखिए दोस्तों, अब आपके सामने मैं रखता हूं प्रोविजंस ऑफ सेक्शन 87A जो ऑलरेडी लॉ में प्रिवेल करते हैं कि ये सेक्शन 87A क्या बोलता है। ये एक rebate की बात करता है। सेक्शन 87A का टाइटल भी आप देखेंगे तो लिखा है rebate of income tax in certain cases. और पुरानी रिजीम में आपको पता है कि साढ़े बारह हजार रुपए की rebate मिल रही थी। लास्ट जो budget था, budget 2023, बीच के इंटरिम budget को मैं छोड़ रहा हूं, budget 2023 यानी फाइनेंस एक्ट 2023 में जो फाइनली कन्वर्ट हुआ उससे ये कहा गया where the total income of an assessee is chargeable to tax under subsection 1A of 115 BAC, यानी अगर किसी करदाता का टैक्सेशन न्यू रिजीम में होता था तो and the total income does not exceed 700,000 rupees, यानी 7 लाख, जिसकी टोटल इनकम 7 लाख से ऊपर नहीं होती। Assessee shall be entitled to a deduction from the amount of income tax as computed before allowing deduction under this chapter on his total income with which he is chargeable for an assessment year of an amount equal to 100% of such income tax or an amount of 25,000 rupees whichever is less. अब जरा ध्यान से समझिए कि पहले साढ़े सात लाख की सैलरी इनकम पर पुराने असेस, पुराने असेसमेंट ईयर यानी असेसमेंट ईयर 24-25, वित्त वर्ष 23-24 में, वित्त वर्ष 23-24 में दोस्तों साढ़े सात लाख की salary income after standard deduction 7 lakh की सैलरी इनकम, बिजनेसमैन की 7 लाख की total income, final tax liability बनती थी 25, rebate मिल जाती थी 25, नेट टैक्स लायबिलिटी 0। अब केवल स्टैंडर्ड डिडक्शन के 25,000 बढ़े हैं, मैंने अगर उस अमाउंट को साढ़े सात की जगह पर सात पिचहत्तर बोला तो मेरे लिए rebate का एलिजिबल अमाउंट ही बीस हजार है, जबकि 87 ए मुझे पच्चीस हजार की rebate देना चाह रही है। 87 ए में कोई अमेंडमेंट इस budget से आया ही नहीं। अगर मैं जो आपके साथ पीछे कैलकुलेशन करी सवा आठ लाख की, तो सवा आठ लाख माइनस पिचहत्तर हजार, वहाँ पर मेरे पास में बचते हैं साढ़े सात लाख। साढ़े सात लाख पे टैक्स लायबिलिटी पच्चीस आती है। अगर 87 है मुझे पच्चीस हजार की rebate दे तो मेरा काम हो जाता है, यानी मेरी टैक्स लायबिलिटी जीरो होती। लेकिन मैंने ये जो वर्किंग करी थी, जिसको मैंने बोला है मेरा सजेशन है, वो वर्किंग भारत सरकार ने नहीं करी है। और इसकी वजह से या तो ये पर्टिकुलर प्रोविजो में जो सेवन थाउजेंड रुपीज का अमाउंट लिखा है, सेवन हंड्रेड थाउजेंड, इसको बढ़ा करके साढ़े सात लाख करना चाहिए। ये मेरा सजेशन है इस वीडियो के थ्रू। ये अमेंडमेंट नहीं किया, या सरकार ये अमेंडमेंट करे कि साढ़े सात लाख, सात लाख रुपए तक की टोटल इनकम पर rebate की राशि घटा करके बीस हजार कर दे, वो आपको गुजार नहीं होगा, आपको लगेगा कि ये गलत कह रहा है तो भाई rebate ही हमारी घटवा रहा है। हाँ, ऐसे लोगों को जरूर rebate मिलेगी जिनका short term capital gain tax under section 111 A आ रहा है। But my suggestion to you in such particular cases my dear friends कि यहाँ सीधे सीधे तौर पर सरकार से गलती हुई दिख रही है। चाहे आपको सात लाख की टोटल इनकम के बियॉन्ड rebate मिलेगी in form of marginal relief, rebate तो नहीं मिलेगी, मैं उसे मार्जिनल रिलीफ बोलूँगा, मार्जिनल रिलीफ मिलेगी, मार्जिनल रिलीफ अभी भी मिलती रहेगी। लेकिन जब आप करदाता को एक बेनिफिट देना चाह रहे हैं कि हाँ साहब अब हमने आपका टैक्स स्लैब चेंज कर दिया, तो आप अपने rebate के प्रोविजंस को सेक्शन 87 ए को अलाइन करिए। 87 ए का अलाइनमेंट यहाँ पर फेल हो गया। मेरा मानना है ये अलाइनमेंट यदि किया जाएगा इससे करदाताओं को इफेक्टिवली और बचत होगी। तो भारत सरकार को जब इस budget पे चर्चा होगी इस विषय पर डिटेल में मुझे लगता है क्लैरिटी लेकर के आनी चाहिए। रिस्पेक्टिव अमेंडमेंट सेक्शन 87 ए में होना चाहिए, और यदि ये नहीं होता तो मैं कह सकता हूँ कि करदाताओं के लिए एक बुरी खबर है कि जो बात लॉजिकली होनी चाहिए वो नहीं हो रही। अंत में दोस्तों मैं आपको खुश करने के लिए ये जरूर कह सकता हूँ कि हाँ साहब, जैसे मैंने साढ़े सात लाख से सात लाख की कैलकुलेशन करी पुरानी रिजीम में, अभी भी लगभग अपन ने अगर शुरुआत करी होगी तो से सात पिचहत्तर से हम सात लाख पर आए और टैक्स लायबिलिटी नील कर दी। अगर आप सवा लाख की कैलकुलेशन को और मेरी इनकम में जोड़ देते हैं as long term capital gain पर नील रेट से लगने वाला टैक्स, तो ये इनकम की सीमा शून्य टैक्सेशन के लिए कुछ और बढ़ जाती है। परंतु वो कोई इतना बड़ा प्रावधान नहीं है जिसके लिए मुझे लगे कि मैं उस अमाउंट को और जोड़ करके एक्सप्लेन करूँ। मेरा इस वीडियो का मूल पर्पज़ ये है कि मैं इस वीडियो के थ्रू अपनी आवाज़ ये पहुंचाना चाहता हूँ भारत सरकार तक कि वो समझे कि सेक्शन 87 ए में कॉरस्पॉन्डिंग अमेंडमेंट आना चाहिए था। जो जानबूझकर अथवा गैर जानबूझकर किसी भी तरीके से आप मानिए लॉ में आना रह गया है और वो किया जाएगा तो करदाताओं को और रिलीफ मिलेगी। सो आई होप मेरी वॉइस सही जगह तक पहुंचे। मुझे सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।